हमारे जीवते उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबों को शैलोम। पिछले दो संदेशों में हम लोगों ने यह देखा है कि जब हमें किसी के घर पर प्रार्थना सभा लेने के लिए अगुआ करके नियुक्त किया गया है तो हम जो ले लीडर्स होते हैं किन किन बातों को पालन करना चाहिए। तो ऐसे हमने दस बातें देखें जिनका पालन करना चाहिए और ऐसी दस बातें भी देखें जो हमसे नहीं होना चाहिए या ऐसी गलतियाँ नहीं होना चाहिए। और हमने इस बात पर आकर के अपने संदेश को रोका था कि इन दिनों में हम किस प्रकार के संदेशों को, यानी कौन से विषय पर हमें प्रचार करना चाहिए। तो चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला विषय जो है वो है प्रार्थना। जी हाँ, आपने भी शायद इसी का अंदाज लगाया होगा और बिल्कुल सही है, क्योंकि मसीही जीवन में यदि कोई सबसे महत्वपूर्ण बात है तो वो ये है कि हमारा परमेश्वर के साथ में कैसा संबंध है, हम परमेश्वर के साथ में कैसे बोलते हैं, हम परमेश्वर के साथ में कितना गहरा संबंध रखते हैं। और ये सारी बातें इस पर निर्भर करती हैं कि हम प्रार्थना में कितना समय बिताते हैं या परमेश्वर के साथ बातें करने में कितना समय देते हैं। चिल्ड्रंस मिनिस्ट्री करते करते मैंने कई बार माता पिताओं को जो अपने बच्चों की हरकतों से निराश थे, उनसे मैंने ये कहा कि आपने यदि अपने बच्चों को संसार की कुछ बातें नहीं दे पाए हैं तो इतने उदास मत होइए, पर हाँ अपने बच्चों को एक बात ज़रूर दे देना, और वो है अपने बच्चों को प्रार्थना करना सिखा दीजिए, परमेश्वर के साथ में, प्रभु यीशु के साथ में बातें करना सिखा दीजिए। यदि इतना कर दिया है तो बाकी सब बातें अपने आप ही संभल जाएंगी। लेकिन कई माता-पिता अपने बच्चों को bible से दूर रखते हैं, प्रार्थना से दूर रखते हैं, परमेश्वर से दूर रखते हैं, और वे चाहते हैं कि हमारे बच्चे आशीषित जीवन जिएं। तो प्रार्थना हम लोगों के जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसीलिए यही सबसे प्यारा मुद्दा होना चाहिए कि इन दिनों में, जबकि 40 दिन विशेष दुआ प्रार्थना लोगों के घर में चलती है। आपको इस उदाहरण से भी मैं बताना चाहूंगा कि प्रार्थना कितनी महत्वपूर्ण है। प्रभु यीशु के जो शिष्य थे वे अपने गुरु के पास में, यीशु के पास में एक दिन आते हैं और उससे कुछ पूछते हैं और कहते हैं हमें सिखा दे। वे अपने गुरु से ये नहीं पूछते हैं कि हमें आश्चर्यकर्म कैसे करना है बता दे, या हमें दुष्ट आत्माएं कैसे निकालना है वो सिखा दे, या हमें चंगाइयां कैसे देनी है वो सिखा दे। प्रभु यीशु के शिष्य उस दिन आ करके उससे पूछते हैं कि प्रभु जी हमें प्रार्थना करना सिखा दे। शिष्यों ने देखा था कि प्रभु यीशु के जीवन में ऐसी कौन सी बात है जिसके कारण वे ये सब कुछ कर रहे हैं जो करते हैं।
एक प्रभावशाली प्रचार कैसे करते हैं। जो उपदेश वे दिया करते थे वे एकदम अधिकार से भर करके देते थे। वो कैसे संभव था? जब चंगाइयां देते थे तो अधिकार से बोलते थे, जब दुष्टात्माओं को निकालते थे तो अधिकार से बोलते थे। तो ये सब बातें कैसे हो पा रही है कि तूफानों को भी बोला शांत हो जा अधिकार से, तो वो भी हो गया। और भी बहुत सारी बातें थी, लेकिन शिष्यों ने देखा हमारे प्रभु यीशु में एक बात खास है, और वो ये है कि वे प्रार्थना में जीवन बिताते हैं। और कई बार तो हमने देखा कि वो रात रात भर प्रार्थना में बिता दिया करते थे। तो प्रार्थना एक अत्यंत महत्वपूर्ण ऐसा मुद्दा है जिस पर आपको प्रचार करना चाहिए। चलिए दूसरा मुद्दा देखते हैं, और वो है, आपने शायद अंदाज लगा दिया है और बिल्कुल सही है, उपवास। साधारणतः आज के दिनों में लोगों ने मुझसे यह भी पूछा है कि हम तो जीवते प्रभु यीशु को जानते हैं, उसके बलिदान को जानते हैं और उसके बलिदान को हमने अपने जीवन में ग्रहण किया है और हम पुनरुत्थित प्रभु यीशु पर भी विश्वास करते हैं और हम जानते हैं यीशु हमको लेने के लिए आने वाला है, और इसके बाद वे कहते हैं इसलिए हमको उपवास करने की ज़रूरत नहीं है। ध्यान रहे कि इन 40 दिनों की दुआ प्रार्थना में हम अपना ध्यान प्रभु यीशु की ओर लगा रहे हैं। प्रभु यीशु ने अपने जीवन काल में भी उपवास किए थे और जी हाँ, 40 दिन और 40 रात का उपवास किए थे। प्रभु यीशु को यदि उपवास करने की आवश्यकता थी, जबकि आपके शब्दों में अगर मैं कहूं वे तो निरंतर परमेश्वर पिता की उपस्थिति में रहते थे, तो उन्हें किस बात की उपवास की जरूरत पड़ गई? और यदि यीशु को उपवास प्रार्थना की जरूरत है तब तो हमें भी उपवास की बहुत जरूरत है। और यही टीचिंग को हम लोगों को लोगों के सामने स्पष्ट करना है, उन्हें समझाना है, बताना है। bible में प्रभु यीशु ने एक बार इसी विषय को इस तरीके से कहा कि जब तक दुल्हा साथ में है तो बाराती लोग उपवास थोड़ी करते हैं, लेकिन एक दिन आएगा जब मैं इनको छोड़ करके चला जाऊंगा और तब उपवास का समय होगा, तब ये लोग उपवास करेंगे। आज संसार में जो परिस्थिति है वो ये है कि संसार का सरदार बढ़ चढ़ करके अपने कार्य कर रहा है, मसीह लोगों के विरोध में कर रहा है, प्रचारकों के विरोध में कर रहा है, पूरी तरह से मानो अंधकार का राज्य फैलने की कोशिश में है। लेकिन bible का तरीका हम जानते हैं, परमेश्वर के लोग जब उपवास के साथ में प्रार्थना करते हैं, तो पहला मुद्दा हमने देखा था प्रार्थना, लेकिन अब जानते हैं कि उपवास के साथ की गई प्रार्थना। एक और बात बताना चाहूंगा, प्रभु यीशु एक बार एक पहाड़ी से नीचे उतरे और जब वो उतरे तो एक पिता ने अपने बच्चे को लेकर के यीशु के पास में दौड़ के गया और वो कहता है कि मैंने तेरे सब चेलों को बताया और आग्रह किया कि मेरे बच्चे के अंदर से दुष्ट आत्मा निकाल दे, पर वो नहीं निकाल पाए, इसलिए मैं आपके पास में आया हूँ। और प्रभु यीशु ने उसके बच्चे में जो दुष्ट आत्मा थी उसे डांट करके बड़ी अधिकार से निकाल दिया। वो बच्चा स्वस्थ हो गया। वो पिता ने बड़े धन्यवाद कहते हुए फिर चला गया। लेकिन इस घटना के कारण चेले लोग बड़े परेशान थे और वे यीशु को एकांत में ले जा करके पूछते हैं, ताकि इंसल्ट ना हो जाए लोगों के सामने। प्रभु यीशु से पूछते हैं, प्रभु जी हमने भी तो निकालने की पूरी कोशिश की, आप जैसा बोले वैसे ही किए, हम क्यों नहीं निकाल पाए? आपने अकेले निकाल दिया, हम तो बारह थे यहां पर, हमने कोशिश की लेकिन हम नहीं निकाल पा रहे थे, ऐसी कौन सी कमी रह गई? तब प्रभु यीशु ने यह कहा था कि दुष्टात्माओं की ये जो जाति है, यानी देखिए दुष्टात्माओं में भी हायरार्की होती है, एक स्तर होता है, और ये बड़े पक्के वाले दुष्टात्माएं होती हैं, और इनको निकालने के लिए एक अलग सामर्थ्य की आवश्यकता होती है, और वो सामर्थ्य कैसे मिलती है? उपवास की प्रार्थना के द्वारा। जब हम उपवास करते हैं तभी वो सामर्थ्य आती है कि हम शैतान और उसकी सेना से लड़ सकें। और इसलिए मसीह लोगों के लिए जो लगातार शैतानी बातों से घिरे रहते हैं और दुष्ट आत्माएं उन पर अटैक करना चाहती भी हैं, बहुत ज़रूरी है कि मसीह लोग उपवास के साथ में प्रार्थना करें। तो दो बातें हम लोगों ने देख ली हैं। पहले थे कि प्रार्थना के मुद्दे पर आपको प्रचार करना है, दूसरा है उपवास के विषय पर आपको प्रथा प्रचार करना है और लोगों को प्रोत्साहित करना है कि उपवास के साथ में प्रार्थना करें। और केवल चालीस ही दिन क्यों, कई लोग चालीस दिन के खत्म होने के लिए रुके रहते हैं। जैसे ही चालीस दिन समाप्त हो जाएंगे उसके बाद एक बड़ा खाना करेंगे और जो जो चीज़ों का उपवास चालीस दिन में किए थे वो वो सारी चीज़ें फिर से शुरू हो जाती हैं। उपवास का ये अर्थ नहीं है कि आपने जिस दिन उपवास खत्म किया तो खूब बड़ा खाना रख लिया, और खूब सारे ऐसे ऐसे पदार्थ भी होते हैं जो साधारणतः भले मनुष्य नहीं लेते हैं। कुछ लोग बड़े संयम से चालीस दिन छोड़ के रखते हैं, लेकिन इससे पहले कि पुनरुत्थान का रविवार आए वो बाज़ारों में जाकर के वो सब चीज़ें ला करके घर में रखते हैं उपवास के दिनों में, ताकि जब वो रविवार आए, जिसे हम ईस्टर संडे कहते हैं, पुनरुत्थान वाला रविवार, उस दिन उन चीज़ों का सेवन करें। तो उपवास का सही अर्थ लोगों को समझाने के लिए परमेश्वर आपसे कहता है। तो दो बातें हो गई, प्रार्थना और उपवास। तीसरी बात की तरफ हम देखेंगे और वो है bible मनन। ये एक ऐसा क्षेत्र है जो फीका पड़ता जा रहा है। मसीह लोगों के जीवन में आजकल bible मनन करना, मॉर्निंग डिवोशन करना, bible स्टडी करना, यानी कि bible अध्ययन करना, ये सारी बातें बहुत कम होने लगी हैं।
अब इंडिविजुअल फैमिलीज में भी लोग अपने अपने कमरे में जाकर बैठते हैं और अपने अपने मोबाइल पर पता नहीं क्या करते हैं। एकल जीवन चल रहा है एकदम अकेले में। चलिए, अकेले में भी bible अध्ययन हो सकता है, लेकिन मिलके जब करते हैं तो इसका मजा ही कुछ और होता है। और bible अध्ययन यदि हमसे छूट जाता है तो फिर हम परमेश्वर के ज्ञान से वंचित रह जाते हैं। होशे नबी की पुस्तक और उसके चौथे अध्याय के छठवें वचन में हम ये पाते हैं कि परमेश्वर यहोवा यूँ कहता है कि मेरी प्रजा मुझे नहीं जानती, मेरे ज्ञान के न होने से मेरी प्रजा नाश हो रही है। मैंने तो इनको याजक करके नियुक्त कर दिया था, लेकिन अब उस पद के ऊपर उनको रहने नहीं दूंगा। परमेश्वर अपनी आराधना के लिए याजकों को बुलाता है, हम लोगों को याजक करके बुलाया, लेकिन हम परमेश्वर का ज्ञान ही नहीं रखते हैं क्योंकि हमने bible अध्ययन के लिए समय नहीं बिताया। यदि आप विद्यार्थी हैं, आप सोचिए कि आप कितना समय अपनी स्टडीज में बिताते हैं। रात रात भर, यहाँ तक कि बारह भी बज जाते हैं, और कई बच्चे तो जवान लोग जो मैंने देखा वो सुबह के दो और तीन बजे तक पढ़ते रहते हैं। पढ़ाई इतनी की इतनी की, और जब मैं उनसे पूछता हूँ कि bible कितना पढ़े तो वे सिर झुका लेते हैं। मोटी मोटी पुस्तकें उनके कॉलेज की वो पढ़ लेते हैं, लेकिन bible शुरू नहीं किए। उन्हें याद नहीं आता है कि हमने पिछली बार bible कब पढ़े थे। अब जब bible पढ़ेंगे नहीं तो bible के वचन याद कैसे रहेंगे, और जब तक bible के वचन याद नहीं रहेंगे तो हम शैतान से कैसे लड़ेंगे। ध्यान रखिए कि bible अध्ययन करने से हम जानते हैं कि शैतान का सामना करेंगे तो वो भागेगा, लेकिन वचन कहता है परमेश्वर के अधीन होने के बाद जब हम शैतान का सामना करेंगे तब वो भागेगा। प्रभु यीशु के जीवन से मैं जानता हूं कि वो शैतान से लड़ने के लिए वचन का इस्तेमाल करते थे। वे यीशु ने कहा लिखा है, और वो पुराने नियम में से, व्यवस्था विवरण में से बता रहे थे। शैतान ने भी कोशिश की कि bible में से कुछ बताऊं, लेकिन प्रभु यीशु ने फिर कहा लिखा है, लिखा है, लिखा है। कहने का मतलब परमेश्वर के वचन में, bible में यह लिखा है, और यह मेरे अंदर कैसे आएगा? जब मैं bible पढ़ूंगा, जब मैं bible पर मनन करूंगा, bible का अध्ययन करूंगा। bible यानी परमेश्वर का वचन है, और इसके ऊपर आपको यह बात बोलनी है। तो पहला पॉइंट था प्रार्थना, दूसरा उपवास, और तीसरा है bible मनन। चौथी बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें अपना क्रूस उठा करके चलना आना चाहिए। बोलने को बड़ा आसान लगता है क्रूस उठा करके चलना, लेकिन इसका यदि मैं सरल अर्थ आपको बताना चाहूं तो केवल इतना ही है, अंग्रेजी में जिसको सेल्फ डिनायल कहते हैं। प्रभु यीशु के चेले बनने का जो मूल्य है, या प्रभु यीशु के पीछे अगर आप चलना चाहते हैं तो प्रभु यीशु के शब्दों में सुनिए, अपने आप का इनकार करें, और प्रतिदिन अपना क्रूस उठाए और फिर मेरे पीछे हो चले। यानी पीछे चलना चाहता है, ये थर्ड स्टेज होगा। हम लोग सोचते हैं हम यीशु के पीछे चलने लगेंगे, लेकिन यीशु के पीछे चलने के लिए दो बातें बताई गई। ये पहले अपने आप का इनकार करो। जब हम अपने आप का इनकार करेंगे, अपनी इच्छाओं को खत्म कर देंगे और कहेंगे प्रभु जी आप बताइए मैं क्या करूं, प्रतिदिन और हर, हर एक निर्णय में वही राजा रहेगा। इसको सेल्फ डिनाइल कहते हैं। मेरी इच्छा हो रही है कि मैं ये करूं, पर प्रभु जी ने कहा वो कर, तो हम वो अगर कर लेते हैं जो परमेश्वर चाहता है, तो ये सेल्फ डिनाइल हुआ। अब इसके बाद का स्टेप बताया जाता है कि क्रूस उठाने का है, और क्रूस उठाने के बाद में अब मेरे पीछे चल। तो इन दिनों में जब आपको आपके चर्च ने अगुआ बना करके किसी के घर में प्रार्थना करने के लिए भेजा है, तो उन्हें अवश्य ये बात बताएँ कि हमें प्रतिदिन अपना क्रूस उठाना है। प्रतिदिन हमें अपनी इच्छाओं का, अपने शरीर की इच्छाओं का, जो आत्मा की इच्छा से लड़ता है, उसको खत्म करना है। हमें परमेश्वर के बताए हुए मार्ग पे पवित्र आत्मा की इच्छा को लेकर के चलना है। अपना क्रूस उठाना है। इस बात को करते हुए बड़ा दुख होगा। आप यीशु के क्रूस को देखिए तो हम घबरा जाते हैं, इतनी तकलीफ और इतना दर्द। मैंने कई बार कुछ लोगों को सुना है कि यीशु को ग्रहण करने के पहले उनका जीवन तो भी ठीक था, लेकिन बाद में बड़ा भारी हो गया। फिर बाद में उन्होंने अपने वचन को सुधारा, जो गवाही दी थी वो ऐसी नहीं, पहले की जो थी वो वो तकलीफें थी जिसमें बहुत रोया करते थे। जब यीशु को ग्रहण किया तो सारा बोझ हट गया था, लेकिन जब यीशु के पीछे चलने लगा तो कांटों पे चल रहा था, लेकिन वो कांटों पर यीशु अपना मानो हथेली रख देते थे और उन हथेलियों पर पांव रखते रखते मैं चलता रहा। यीशु इस कठिन मार्ग में स्वयं सहायता करते हैं। कठिनाइयां आएगी, यीशु ने कहा जरूर आएगी। तूफान आएंगे, यीशु भले ही आपके घर में है, परिवार में है, नाव में है, तूफान आएगा, लेकिन आप यदि क्रूस उठा करके चलने वाले लोगों में से हैं, यीशु हमसे कहते हैं कि अपने अधिकार का इस्तेमाल करो और तूफानों को डांट दो। प्रभु यीशु के पीछे चलने वालों की एक बात बताना चाहूंगा। एक बार एक ने कहा था कि मैं तेरे पीछे चलने को तैयार हूं यीशु, लेकिन मैं अपने पप्पा को गाड़ के आता हूं। अब उस जवान का पप्पा मरा नहीं था, नहीं तो वो यहां क्या कर रहा है। वो कह रहा था कि मेरे पिताजी बहुत बूढ़े हो गए हैं, अभी उनको बहुत जरूरत है मेरी, तो कुछ साल जिएंगे शायद, तो तब तक मैं घर में रहता हूं, फिर उनको निपटाने के बाद में फिर आपके पीछे आके चलूंगा। यीशु ने कहा कि नहीं होगा। दूसरा जवान तुरंत सामने आ गया और बोला, यीशु मैं तो आज ही तेरे पीछे चलने को तैयार हूं, पर सिर्फ पांच मिनट दे दे, मैं घर जाकर के गुड बाय बोल के आ जाता हूँ, मेरे माँ बाप को और, और भी लोग हैं घर में, उनको बोल देता हूँ, मैं भी नहीं। यीशु ने उसको भी रिजेक्ट कर दिया। बोले हल पर तो हाथ रख दिया है लेकिन पीछे देखता है तो तू क्या खेती करेगा। हमें अपना क्रूस उठाने का है और यीशु के पीछे चलने का है। तो यह मुद्दा जो है इस पर भी आप लोगों को लोगों को प्रचार करना है। पहला पॉइंट था प्रार्थना करना है, दूसरा उपवास करना है, और तीसरा पॉइंट हमने देखा कि परमेश्वर के वचन पर मनन करना है, और चौथा पॉइंट हमने अभी देखा कि क्रूस उठा करके चलना है। परमेश्वर के प्रेम के विषय में भी आप इन दिनों में बातें करें। यूहन्ना 3:16 सब लोगों को याद है, लेकिन उस वचन की गहराई तक हम लोग उतरना नहीं चाहते हैं। यदि आप परमेश्वर इस शब्द को देखें जहां से ये वचन शुरू होता है, क्योंकि परमेश्वर ने, यानी किसने, संसार के रचयिता ने, परमेश्वर सृष्टिकर्ता ने, परमेश्वर महान ने, परमेश्वर सर्वशक्तिमान ने, उस व्यक्ति ने जगत से, जगत मतलब ये पूरा संसार, इतने सारे लोग, करोड़ों करोड़ों लोग, प्रेम रखा। प्रेम एक ऐसी मनुष्य की अभिव्यक्ति है कि जहां अपना सब कुछ देने को तैयार हो जाता है, कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया, जो भी कुछ था अपने पास वो सब कुछ दे दिया, ताकि जो कोई जाति जाति के लोग हो सकते हैं, अपने भाषा में बोलने वाले, हिंदी बोलने वाले, अंग्रेजी बोलने वाले, उर्दू बोलने वाले, सब, चाहे इस देश के हो, चाहे विदेश के हो, चाहे गोरे हो, चाहे काले हो, चाहे जहां कहीं के हो, जो कोई उसके बलिदान पर, यीशु पर विश्वास करे, उसका नाश नहीं होगा। मनुष्य ने अपने आप ही अपना जीवन शैतान के हाथ में दिया है। अब वहां से जो, जो अदन की बारी में गलती हुई थी, उसका ठीक विपरीत काम अगर करना चाहते हैं तो यीशु को उस सलीब पर देख लो और वो डसा हुआ सांप का डंक उतर जाएगा, वो जहर खत्म हो जाएगा और हमें जीवन वरन अनंत जीवन प्राप्त होगा। एक और मुद्दा है जिस पर आप इन दिनों में प्रचार कर सकते हैं। पहला था प्रार्थना, दूसरा उपवास, तीसरा bible अध्ययन और चौथा था क्रूस उठा के चलना, पांचवा हमने देखा परमेश्वर का प्रेम, और छठवीं बात जो आप बता सकते हैं वो बलिदान की आवश्यकता। बहुत से लोग ये पूछते हैं कि प्रभु यीशु का बलिदान हमारे उद्धार के लिए क्यों जरूरी है। यदि आपके ग्रुप में जो लोग बैठे हैं bible पढ़ने के बहुत रुचि रखते हैं, उनके साथ में ये वाला संदेश आप गहराई में बता सकते हैं। उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक हर पुस्तक में प्रभु यीशु को बता सकते हैं। इब्रानियों के नौवें अध्याय में उसके बाईसवें वचन में यह लिखा हुआ है कि बिना लहू के बहाए पापों की क्षमा नहीं होती है। इब्रानियों के दसवें अध्याय में आरंभ में ही लिखा है कि परमेश्वर जिस लहू की बात कर रहा है वो जानवरों का लहू नहीं है कि तुमने किसी भेड़ को बलिदान कर दिया या कोई और प्राणी को लेकर बलिदान कर दिया और सोचा कि मेरे पाप धुल गए।
प्रभु यीशु का निष्पाप लहू मात्र यही है जो मनुष्य को सारे पापों से शुद्ध करता है। इन सारी बातों के ऊपर आप मनन कर सकते हैं और, और भी बहुत सी बातें, पर ये मुख्य बातें हैं कि ये dukh bhog के दिनों में, इन दिनों में जबकि हम अपना ध्यान यीशु के क्रूस की तरफ लगाते हैं, आप लोगों के घर में बुलाए गए हैं, जाते हैं, उनके साथ में इन वचनों को बांटा करें। परमेश्वर पिता आप सबों के साथ में हो। शालोम।